बिहार में कडाके की ठंड और कोड़ा जेल रहे लोगों के लिए राहत भड़ी खबर है मौसम विभाग के मुताबिक शुक्रबार से ठंड की स्थिती में सुधार होने के आसार है हाला कि अभी अधिक्तम तापमान ज्यादा उपर नहीं चड़ेगा लेकिन कनकनी से निजात मिलेगी सुबह के दक्षनी भाग में कई जगों पर कोड़ी की स्थिती बनी रहेगी कहीं कहीं घना कोड़ा होगा भारी ठंड की वज़ा से पटना समेथ बिहार के बाड़ा जिलो में सीत दिवस यानि कोल डे का इलर्ड जारी किया गया है मौसम विज्यान केंद्र के निदेशक विवेक सिन्हा ने बताए कि ज़ार्खन के आस पास एक प्रती चक्रवात की स्थिती बनने से अब उत्तर पश्मी हवा का प्रभाव कम होने और पूरवा का प्रभाव बढ़ने के आसार है ऐसे में शुक्रवार से ठंड की स्थिती में सुधार होने के आसार नजर आ रहे हैं। उधर पटना समेत लगभग पूरे सुवे में शितलहर की स्थिती से जन जीवन प्रभावित हो गया है। कराकी की ठंड और कई लाकों में घने कोड़े की कारण लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पटना में पिछले दो दिनों तक हवा की रफ्तार लगभग 15 किलो मीटर प्रती घंटे की रही। जिस वज़ा से गनतंत्र दिवस की शाम से लेकर अगले दिन यानि बूधवार को भी ठंड का सितम देखा गया।